प्रत्ताथियो अस्सानामु अलेकुम 15 अगस्त दोस्तों हम तिरंगा लहराएंगे बक्ती जीद गाएंगे वादा करों के दुख्याने सब से प्यारा देश बनाएंगे दोस्तों आजादी का मतलब सिर्फ वहीं समझ सकता है जिसने कभी कुणा मिकी हो और आज हम सब कुछ तुस्तों है कि हमें छितुस्तान में जन्द किला और ये आजादी हमें मुफ्त में ने इतनी इस आजादी के बदले में हमारे कितने वी जवान चाहित है और जब एक नौजवान अपनी देश की रक्षा के लिए बॉर्डर पर जाता है तो केमा एक ही नौजवान तयान नहीं होता लेकिन उनके बूड़े माबाप के कही सबसीत तयार होते कही ह тебя तै और जब आतलुवादी के हमें हमारे नौजवान शहीत होता है तो पता है क्या होता है इस धर्तिमा का सीना भठ जाता है रूप ये रूप काज़ात है और उनके बुड़े माबाब का दिल चकनाच फूर हो जाता है उनके बुड़े माबाब के कई सप्पे उनकी दियू के कई खौनशाथ चूड़ी वो चूड़ी वो कंगई वो बिंदी वो मुस्कान सब एक सफ्पेढ काज़ की तरफ रूपोश हो जाते है और जब एक दोज़वा सहित होता है तो केवल एक परिमार नहीं होता बलकि वो इंसान होता है जिसे शाध़े माईने पता हो वो वो नागरिक होता है जो अपने देश के प्रतिक प्यार करता है और जब तिरंके से लिपते हुए जवान को आखनी बार आखनी बार एक पाप ते स्थीने से लगाती है तो एक साथ 30 का रोड़ सुथानी रोड़े लगते हैं यह हमारे देश्टे सच्चा है और आज हमारे देश्टे हमारी देश्टे राजनेता उनके शुआरिये को राजनेती मिला रहा है हमें ऐसे सुवर्थी और सष्टी नेतगिरी करने वालों की कोई दर्वत नहीं है जरूरत नहीं है क्योंकि ये भारत 1922 भारत नहीं भारत है दुश्मनों के घर में गुशेंगा भी और उन्हें मारे का भी और दोस्तों हमारे इंदुस्तान नहीं कभी रुखेंगा और नहीं कभी जुखेंगा और दोस्तों आज इन छोटी छोटी आपको वाले के इंदुस्तान के भाजवानों ने ठुल चटा थी और उन्हें पीछेंटने पर मजबूर कर दिया लेकिके आरिक तो नसीपी है क्योंकि हम छोटे से चीज़ की बजाए बड़ी इसी चीज़ का ज्याद से ज्याद इस्तेमाल करते हैं और आप सभी को तो बात होगा कि अंग्रेश हमारे इंदुस्तान करते हैं